नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे channel online and offline Gyan में। दोस्तों आज की जो अपडेट है ये भी बहुत बेहतरीन है। मैं रिक्वेस्ट करूंगा आप लोगों से इसका फॉर्म भी फिल करना। सिंपल टेंथ वाले बच्चे भी इसका फॉर्म फिल कर सकते हैं, लेकिन फिजिकल स्टैंडर्ड का क्राइटेरिया दे रखा है जिसकी जानकारी मैं अभी आपको दूंगा। मोस्टली जो पोस्ट है इसमें वो टाइपिंग से रिलेटेड है, लेकिन टेंथ पास बच्चे किस में अप्लाई कर पाएंगे उस पर अभी हम चर्चा करेंगे। मैं रिक्वेस्ट करूँगा जिन्होंने DRDO CEPTAM 10 जो फॉर्म फिल किया है टेक्नीशियन ए का और या एस टी ए बी का, इसमें भी आप लोग अप्लाई करें, क्योंकि आप लोगों का जो नॉन टेक्निकल वाला पार्ट है उसके साथ साथ आप लोगों की इसकी तैयारी भी हो जाएगी। बहुत बच्चे कंफ्यूज होंगे कि एग्ज़ाम दोनों एक साथ होंगे क्या? नहीं भाई, ये वैकेंसी का एग्ज़ाम थोड़ा सा लेट होगा। पहले आप लोगों को CEPTAM 10 टेक्नीशियन ए और एस टी ए बी का एग्ज़ाम देखने को मिल जाएगा। आगे जानकारी इसमें जो है मैं आपको सारी शेयर करूंगा, आप वीडियो में बने रहे। यहाँ पर आप लोगों का फॉर्म 7 नवंबर से चालू होगा। आप लोग जानते हैं DRDO ने जो आपका फॉर्म है टेक्नीशियन ए का, एस टी ए बी का, वो भी पहले नोटिस निकाला था, उसके बाद इन्होंने फॉर्म को चालू किया था। तो सेम क्राइटेरिया इन्होंने दे रखा है। एडमिन अलाइड कैडर की वैकेंसी है, डबल ए के नाम से इसे जाना जाता है। यहाँ पर जूनियर टेक ट्रांसलेशन में थोड़ी सी जो है डिफ़िकल्ट क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया, जो मुझे लगता है मोस्टली बच्चे जो है यहाँ पर नहीं होंगे एलिजिबल इसके लिए। बट एक अच्छी चीज़ है कि इसमें ग्रुप सी में बच्चों को रखा हुआ है। एज यहाँ पर 30 साल से ज़्यादा नहीं होने चाहिए। उसके बाद यहाँ पर जो है बैचलर डिग्री के बेस पे भी अप्लाई कर पाएंगे, बट एक्सपीरियंस की रिक्वायरमेंट आपको पड़ेगी, लेकिन इसमें ऊपर के बेस पे अप्लाई करेंगे तो एक्सपीरियंस नहीं चाहिए। उसके बाद नेक्स्ट वैकेंसी जो आप लोगों की स्टेनोग्राफर ग्रेड 1 इंग्लिश टाइपिस्ट की है, इसमें आप लोगों का बैचलर डिग्री होना यानी बीए आपने किया हो, लेकिन आप लोगों का स्किल टेस्ट नॉर्म फुलफिल होना चाहिए, यानी जो डिक्टेशन है 10 मिनट एट 100 वर्ड पर मिनट के हिसाब से आपका होना चाहिए। और जो ट्रांसक्रिप्शन होता है जिसे ट्रांसलेट करते हैं 40 मिनट इंग्लिश के ओनली ऑन कंप्यूटर्स आपका होना चाहिए। इसमें भी एज 30 साल से ज़्यादा नहीं है। ग्रुप बी की वैकेंसी है। आप जो मोस्टली बच्चे अप्लाई करेंगे वो इस कैटेगरी में करेंगे, क्योंकि चैनल से ज़्यादा बच्चे इसी कैटेगरी से जुड़े हुए हैं। आप लोगों को एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट में जो वैकेंसी है टाइपिस्ट की इंग्लिश की, उसमें ट्वेल्थ पास होना है और साथ में ये नॉर्म्स आपके पास होना चाहिए। एज 18 से 27 साल, जो आपकी ग्रुप सी की वैकेंसी में आएगा। उसके बाद सेम एडमिनिस्ट्रेशन में हिंदी टाइपिस्ट की 12वीं पास होना है और यहाँ पर नॉर्म्स आप लोग देख सकते हैं। उसके बाद स्टोर असिस्टेंट में 12वीं पास, नॉर्म्स देखिए। स्टोर असिस्टेंट हिंदी इंग्लिश दोनों में है तो हिंदी का भी देख लो, 12वीं पास, नॉर्म्स ये रहे। उसके बाद सिक्योरिटी असिस्टेंट में आप लोगों का 12वीं पास और साथ में आप लोगों का जो है फिजिकल फिटनेस आप लोगों का क्राइटेरिया फुलफिल होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पर जो है और भी क्राइटेरिया है व्हीकल ऑपरेटर के लिए, जिसमें आप लोगों को टेंथ पास होना है और ये आप लोगों के पास एक्सपीरियंस की भी रिक्वायरमेंट है। ड्राइविंग मोटर कार की एक्सपीरियंस लेटर आपके पास होना चाहिए कम से कम तीस साल का, तीन साल का। उसके बाद फायर इंजन ड्राइवर की वैकेंसी जो है, इसमें आप लोगों को दसवीं पास होना है और साथ में आप लोगों का जो है वैलिड लाइसेंस होना चाहिए। टू व्हीलर थ्री व्हीलर दोनों चलेगा, कोई सा भी हो, लेकिन हैवी होना चाहिए। नॉलेज ऑफ ट्रैफिक रेगुलेशंस आपको होना चाहिए और फिजिकल फिटनेस का क्राइटेरिया नीचे दे रखा है, अभी मैं आपको दिखाऊंगा। अब मोस्टली बच्चे जो अप्लाई करेंगे इसमें करेंगे फायरमैन में। देखो भैया वैकेंसी तो हज़ार से ऊपर है, लेकिन जो मोस्टली बच्चे एलिजिबल हैं वो इसी में एलिजिबल होंगे, क्योंकि सिंपल टेंथ पास मांगा है। साथ में फिजिकल फिटनेस का जो क्राइटेरिया वो फुलफिल होना चाहिए। एज आप लोग देख लो अट्ठारह से सत्ताईस साल, ग्रुप सी की वैकेंसी है। तो ये आप लोग देख सकते हैं वैकेंसी का काउंट आप लोगों के लिए अवेलेबल है। नोटिस की चिंता मत करना, नोटिस आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और Telegram पे भी शेयर कर दूंगा। इसमें जो अप्लाई करेंगे टोटल छियासी वैकेंसी है। वैसे यहाँ पर ओवरऑल देखें सारी पोस्ट को मिला के तो एक हज़ार इकसठ पोस्ट है। एज मैंने आपको बताई दी है। उसके बाद ये कुछ इनके सेक्शन बी के क्राइटेरियाज हैं, प्लीज़ आप लोग इसे भी केयरफुली देख लेना। ये एग्ज़ाम सेंटर है जहाँ पे आपके एग्ज़ाम सेंटर पड़ेंगे। आप लोगों को पता ही है जब आप फॉर्म फिल करोगे तो उस टाइम पे आप लोगों को एग्ज़ाम सेंटर चूज़ करने का ऑप्शन दिखाई देता है, तो वो जो है प्लीज़ आप लोग उसको केयरफुली फिल करना। अब एक और चीज़, फिजिकल मेजरमेंट जो होता है जिसमें फायरमैन वाले बच्चे पोस्ट के लिए अप्लाई करेंगे, तो यहाँ पर जो है आप लोग ये फिजिकल फिटनेस का क्राइटेरिया देख लें एक बार। हाइट विदाउट शूज़ आप लोगों की मेल की एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर होनी चाहिए मिनिमम, फीमेल की एक सौ सत्तावन। चेस्ट का क्राइटेरिया इक्यासी सेंटीमीटर मिनिमम, लड़कियों के लिए कोई चेस्ट का क्राइटेरिया नहीं है। उसके बाद यहाँ पर जो आप लोगों का एक्सपेंशन है वो पाँच सेंटीमीटर तक होना चाहिए। उसके बाद वेट आप लोगों का पचास किलोग्राम से नीचे नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो जो बच्चे पतले हैं लेकिन एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में फुलफिल कर रहे हैं, आप अगर आपका पैंतालीस के जी वेट है, सैंतालीस है, तो फॉर्म हंड्रेड परसेंट फिल करना है, लेकिन खा पी के अपने वेट पे थोड़ा काम करके वेट को बढ़ा लेना है। पचास ऐसा नहीं है पचास ही फिक्स चाहिए होगा, मिनिमम पचास है, पैंतालीस के जी है तब भी फॉर्म फिल करो। लेकिन ये बोलूँगा आपको मैं, फॉर्म फिल करने के बाद अपने खान पान पे ध्यान रखना ताकि आपका वेट उस टाइम पे पचास के जी तक हो जाए जिस टाइम पर आप लोगों को जो है डीवी के लिए बुलाया जाएगा। तो यहाँ पर जो है वेट के लिए कोई परेशानी नहीं है ऐसी। उसके बाद लड़कियों के लिए पैंतालीस के जी, तो लड़कियाँ कहीं चालीस की हैं, बयालीस की हैं, तो खा पी के आपको वेट को बढ़ाना होगा, तभी आप लोग डीवी के टाइम पे किसी तरह की मार यहाँ पर नहीं खाओगे। नो फिजिकल डिफॉर्मिटी, मतलब ये जो है आप लोगों का बो लेग्स।
नोकनी, फ्लैट फुट ये नहीं होना चाहिए। मैक्सिमम रिलैक्सेशन जो है 2.5 सेंटीमीटर हाइट होना चाहिए, हाइट मिलेगा आप लोगों को। और चेस्ट में may be allowed for candidate belonging to hills area, तो हिल्स एरिया कैंडिडेट को जो है रिलैक्सेशन यहाँ पर मिल जाएगा। मेडिकल स्टैंडर्ड डिस्टेंस जो है आप लोगों का सिक्स बाई सिक्स होना चाहिए। उसके बाद नियर विजन ये सब आप लोग देख लें। फिजिकल जो आप लोगों का एंड्योरेंस टेस्ट है वो भी होगा, जिसमें आप लोगों की रनिंग होगी। उसके बाद फीमेल के लिए भी क्राइटेरिया है, ये आप देखें। अदर रिलैक्सेशन भी आपको दिए हैं। सिलेक्शन प्रोसेस इसका जो है टायर वन होगा और टायर टू होगा, दोनों आप लोगों का जो है स्किल जो है आपका सीबीटी बेस्ड होगा। और जो आपका स्किल टेस्ट है, स्किल टेस्ट ये समझो फिजिकल फिटनेस आप लोगों को फुलफिल करना पड़ेगा। उसके बाद नीचे क्वेश्चंस किस तरीके के आएंगे, मतलब किस पैटर्न में आएंगे, ये आपको क्राइटेरिया दे रखा है। तो जो बच्चे यहाँ पर मैंने बोला कि नॉन टेक्निकल की तैयारी कर रहे हैं तो प्लीज़ आप लोग जो है इसका फॉर्म ज़रूर फिल करें। मैक्सिमम मार्क्स आप लोग देख लो कितने कितने हैं और ड्यूरेशन एग्ज़ाम की देख लो। ये स्किल टेस्ट है आप लोगों का, इसके बारे में पहले आप सीबीटी क्लियर करो, फिर जाके इसके बारे में चर्चा करेंगे। आगे यहाँ पर जो है टोटल मार्क्स भी आप लोग देख लो कितने हैं और टोटल ड्यूरेशन भी आप लोग देख लो, ठीक है। उसके बाद और भी क्राइटेरिया है थोड़ा बहुत इसमें, तो इस पर आप लोग नज़र मार लेना। मेरी तरफ से हम्बल रिक्वेस्ट है, आप लोग ज़रूर फिल करना फॉर्म को। सात तारीख से फॉर्म चालू हो जाएगा। जो बच्चे सिंपल टेंथ के हैं वो बच्चे इसमें अप्लाई करेंगे, ठीक है। सिंपल टेंथ के बच्चे जिनके पास ना टाइपिंग की स्पीड है ना कोई और क्राइटेरिया है, वे बच्चे यहाँ पर जो है इसमें आप लोग अप्लाई करेंगे। बहुत बच्चे यहाँ पे कंफ्यूज होंगे, sir tenth standard pass under ten plus two system, तो इसके लिए आप लोग परेशान मत होइए। इसका मतलब यही है कि आप लोग रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट से पास करें, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। सिंपल टेंथ के बच्चे फायरमैन की पोस्ट के लिए अप्लाई करेंगे, बार बार रिपीट कर रहा हूँ। एज अट्ठारह से सत्ताईस साल, बस जो फिजिकल स्टैंडर्ड का क्राइटेरिया है हाइट वेट का, वो आप लोगों का मीट होना चाहिए, ठीक है। मैंने अपनी तरफ से सारी जानकारी दे दी है। पोस्टिंग आप लोगों को चूज़ करने का ऑप्शन तब दिखाई देगा जब आप फॉर्म फिल करोगे, यानी मल्टीपल आप लोगों को जगहें दी जाती है पर बारह पंद्रह के आसपास, जहाँ पे जब आप फॉर्म फिल करते हैं तो चूज़ करने का ऑप्शन देता है आपको डिपार्टमेंट कि आप पहले पे क्या रखना चाहते हैं और दूसरे पे क्या रखना चाहते हैं, ठीक है। मेरी तरफ से सब कुछ क्लियर हो गया। बाकी इसका फॉर्म आप लोग ज़रूर फिल करना, मेरी तरफ से यही रिक्वेस्ट है। मैं आईटीआई की पोस्ट यहाँ पे जो है नहीं देख रहा हूँ। एडमिन अलाइड का मतलब होता है एडमिनिस्ट्रेटिव रिलेटेड वैकेंसी। ये चाहते तो वैसे स्टेनोग्राफर में आईटीआई वाले बच्चों को डाल सकते थे, बट इन्होंने डाला नहीं है। लेकिन जो स्टेनोग्राफर के बच्चे हैं उनकी टाइपिंग की स्पीड अच्छी होती है, डिक्टेशन की स्पीड अच्छी होती है, तो वो बच्चे यहाँ पर जो है जो आप लोगों की वैकेंसी दे रखी है इनमें आप लोग अप्लाई कर लेना। जैसे स्टोर असिस्टेंट है, उसके बाद आप लोगों का यहाँ पर जो है जहाँ पे भी टाइपिंग आप लोगों से मांगा है, ठीक है, तो आप लोग इसमें अप्लाई कर लेना। बाकी धन्यवाद, कीप इन टच, आप लोग जुड़े रहिए, सब्सक्राइब करके रखिए, बेल आइकन दबा के रखिए। एक अच्छा मौका है, फॉर्म आप लोग जरूर फिल करना। नोटिस का लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा और Telegram पे भी आप लोगों को शेयर कर दूंगा। Thank you.